Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, UGC, NET में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 64 है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड डेली बेसिस पे MCQ question दिए जा रहे हैं, उसका भी प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में सबसे पहले किस वर्ष भारत का राष्ट्रीय गान बजाया गया? तो कब बजाया गया? 1948 लंदन ओलंपिक में सबसे पहले ओलंपिक में भारत का राष्ट्रीय गान बजाया गया। नेक्स्ट, भारत ने ओलंपिक खेलों की व्यक्तिगत स्पर्धाओं में पहली बार पदक कब जीता था? तो कब जीता था? हेलसिंकी ओलंपिक उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। वर्ष उन्नीस सौ बावन में हेलसिंकी ओलंपिक में केडी जाधव ने पुरुषों की फ्री स्टाइल कुश्ती के बेंटम वेट वर्ग में कांस्य पदक जीता था और सत्तावन केजी भार वर्ग में। यह भारत द्वारा ओलंपिक खेलों की व्यक्तिगत स्पर्धाओं में जीता गया प्रथम पदक था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से ओलंपिक खेलों का उद्घाटन कौन करता है? तो दोस्तों ओलंपिक खेलों का उद्घाटन कौन करता है? मेजबान देश का राष्ट्र प्रमुख करता है या राष्ट्रपति, ठीक है। एंड समापन की घोषणा कौन करता है? तो आईओसी का अध्यक्ष करता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में भारत ने सर्वप्रथम फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लिया था। तो कब भाग लिया था? 1948 के लंदन ओलंपिक में सबसे पहले भारत ने फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लिया था और उस समय भारत फुटबॉल टीम के कप्तान थे टॉम बेंगल। और भारत अपना पहला मैच भारतीय टीम 2-1 से फ्रांस से हार गया था और भारत की तरफ से एकमात्र गोल किए थे सारंगापानी रमन ने। और दोस्तों भारत ने फुटबॉल में दूसरी बार भाग लिया था उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड में।
इस समय टीम के कप्तान थे शैलेश मुन्ना। और तीसरी बार भाग लिया 1956 मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में और यही चौ, इसमें चौथा स्थान प्राप्त किया था। यानी भारत फुटबॉल के लिए अभी तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन यही रहा। 1956 मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया का तीसरी बार भाग लिया था और चौथा स्थान प्राप्त किया था और यह आखिरी बार ओलंपिक में कोई स्थान प्राप्त किया था। उसके बाद चौथी बार भाग लिया 1960 रोम इटली में सत्रहवें ओलंपिक में, यानी लगातार चार भाग लिया बावन, छप्पन, साठ में। और 1960 रोम ओलंपिक में भारतीय टीम के कप्तान पीके बनर्जी थे और भारत पुरुष टीम क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई भी नहीं कर पाई 1960 रोम ओलंपिक में। यानी भारतीय टीम ने फ्रांस को एक एक से बराबरी पर रोक लिया। यानी दोस्तों इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस ओलंपिक के बाद भारतीय फुटबॉल आज तक ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक खेलों में सर्वप्रथम कब भाग लिया? तो भारत ने ओलंपिक खेलों में सर्वप्रथम 1900 में पेरिस ओलंपिक में भाग लिया था और इस खेल में, इस ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था नॉर्मन प्रिचार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो को ओलंपिक में कब शामिल किया गया था? जूडो को ओलंपिक में कब शामिल किया गया था? तो सही जवाब है 1964 में। जूडो को सर्वप्रथम ओलंपिक खेलों में 1964 टोक्यो में संपन्न हुए 18वीं ओलंपिक खेलों में शामिल किया गया। वर्ष 1968 में मैक्सिको सिटी में संपन्न हुए अगले ओलंपिक खेलों में जूडो को शामिल नहीं किया गया। चौसठ में तो शामिल किया गया बट अड़सठ में शामिल नहीं किया गया। किंतु पुनः वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में संपन्न हुए ओलंपिक खेलों में इसको शामिल किया गया। तब से यह ओलंपिक का भाग बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से खेल आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कार्यक्रम से कभी अनुपस्थित नहीं रहे हैं?
ऑप्शन है एथलेटिक्स, तैराकी, कुश्ती, फेंसिंग, मुक्केबाजी, आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक। तो दोस्तों इसमें एथलेटिक्स, तैराकी, फेंसिंग, आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक ये चारों आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कार्यक्रम में कभी अनुपस्थित नहीं हुए हैं, यानी कि जब से शुरुआत हुआ है अठारह सौ छियानवे से, तब से ये आयोजित होते आ रहे हैं। तो इसमें कौन सा सही होगा दोस्तों? Option number C, one, two, four और सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक खेल में डोपिंग शुरू, डोपिंग टेस्ट शुरू किया गया? तो कब से शुरू किया गया? उन्नीस सौ अड़सठ मेक्सिको सिटी ओलंपिक में डोपिंग टेस्ट की शुरुआत हुई थी। और डोपिंग का केस सबसे पहले कब मिला था? तो 1960 रोम रोम ओलंपिक में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम ओलंपिक आर्डर सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो इसको इंदिरा गांधी को सबसे पहले प्रदान किया प्रदान किया गया था। इंदिरा गांधी ऐसी प्रथम भारतीय महिला थी जिन्हें ओलंपिक आर्डर सम्मान से सम्मानित किया गया। इन्हें यह सम्मान उन्नीस सौ तिरासी में प्रदान किया गया। इनके अतिरिक्त मूलचंद्र चौहान, जसदेव सिंह को भी इस सम्मान को पाने वालों में की सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में महिलाओं की 100 मीटर बाधा दौड़ में एक बाधा की ऊंचाई होती है, तो कितनी होती है? जीरो दशमलव आठ चार metre. Option number D correct है, 100 मीटर बाधा दौड़ में। एंड 400 मीटर बाधा दौड़ की महिलाओं में महिलाओं के लिए कितना ऊंचाई होता है प्रत्येक बाधा का? जीरो दशमलव सात छह मीटर। कितना? जीरो दशमलव जीरो दशमलव सात छह मीटर, सात छह दो मीटर। एंड दोस्तों पुरुषों 110 मीटर पुरुषों का बाधा की ऊंचाई कितना होता है? एक दशमलव छह सात मीटर। एंड 400 मीटर बाधा दौड़ पुरुषों के लिए ऊंचाई होता है जीरो दशमलव नौ एक चार मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक में प्रथम बार विजेता विजेताओं को गोल्ड मेडल दिए गए थे? तो दोस्तों प्रथम बार ओलंपिक विजेताओं को स्वर्ण, रजत एवं कांस्य ये पदक दिए गए थे वर्ष 1904 सेंट लुइस ओलंपिक खेलों में विजेताओं को प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में ठोस स्वर्ण पदक आखिरी बार कब दिए गए थे? तो ओलंपिक में ठोस स्वर्ण पदक आखिरी बार उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बारह स्टॉकहोम स्वीडन ओलंपिक में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि ओलंपिक में भारत ने बास्केटबॉल स्पर्धा में भाग लिया। तो भारत ने ओलंपिक के बास्केटबॉल स्पर्धा में कब भाग लिया था? ऑप्शन नंबर डी, मास्को 1980 ओलंपिक में। मास्को 1980 ओलंपिक में भारत ने ओलंपिक में भाग लिया था। और बास्केटबॉल को ओलंपिक में कब शामिल किया गया पुरुषों को? 1936 में बर्लिन जर्मनी में एंड एशियाई खेलों में उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों को एकमात्र उद्देश्य के साथ पुनर्जीवित किया गया, किस उद्देश्य से किया गया दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रों के बीच सौहार्द, समझ एवं भाईचारे के बढ़ावा एवं निर्माण करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले विशेष ओलंपिक की मेजबानी किस देश ने की थी? तो पहले विशेष ओलंपिक खेलों की मेजबानी की थी अमेरिका ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। पहले विशेष ओलंपिक का आयोजन वर्ष 1968 में अमेरिका के शिकागो शहर में हुआ था। यूनिस कैनेडी श्रीवर को विशेष ओलंपिक के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष ओलंपिक में कौन प्रतिभागी होते हैं? शारीरिक रूप से विकलांग, मानसिक रूप से विकलांग, ए और बी दोनों। तो ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। विशेष ओलंपिक में शारीरिक और मानसिक रूप से विकलांग बच्चे एवं वयस्क प्रतिभागी होते हैं। तो दोस्तों ओलंपिक से आए हुए जितने भी क्वेश्चन थे आज इस वीडियो में समाप्त होता है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एशियाई खेल एवं अन्य प्रतियोगिताओं से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखूंगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।